हे मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आप लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम होता है कि जब भी आप सर्दियों में मेकअप करते हो तो आपका जो फाउंडेशन है वो पपड़ी की तरह उखड़ने लगता है, साथ ही स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई लगता है और उजले धब्बे जैसे चेहरे पे आ जाते हैं। साथ ही सर्दियों में जब हम लिपस्टिक लगाते हैं तो हमारा होंठ फट जाता है। अगर ये सारे प्रॉब्लम आपके साथ होता है तो अब आप टेंशन मत लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं सारे प्रॉब्लम के सॉल्यूशन बताई हूँ। बस आपको वीडियो लास्ट तक देखना है और इस टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना है। तो सिंपली हमें मेकअप करने से पहले ले लेना है coconutoil. ये coconutoil सबके घर में इजीली अवेलेबल रहता है, तो हमें इसके कुछ ड्रॉप्स ले लेने हैं और फिर इसको हम अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई करेंगे। हम फेस और नेक दोनों पे इसको अच्छे से अप्लाई कर लेंगे और फिर हल्के हाथों से इसे मसाज करेंगे। मसाज करने से ये होगा कि ये ऑयल हमारे स्किन के अंदर जाएगा और हमारे स्किन को डीप नरिश करेगा। इसके बाद हम कोई सा भी किसी टाइप का भी मेकअप करें, हमारा फाउंडेशन कभी भी नहीं फटेगा और हमारा जो मेकअप है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और ग्लोइंग होगा। अगर आपको ये बिलीव नहीं होता तो आप ये ट्राई करके देखिए। एंड ये देखिए मेरा स्किन कितनी अच्छी तरह से नरिश हो गया है। अब हम अप्लाई करेंगे फाउंडेशन। तो यहाँ पे मैंने लैक्मे का फाउंडेशन लिया है और इसको हम हल्का सा निकाल लेंगे। तो आप भी अगर हमेशा मेकअप करने से पहले सर्दियों में coconutoil का इस्तेमाल करेंगे तो आपको और कोई भी मॉइस्चराइज़र, कोई भी सीरम लगाने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। coconutoil से अच्छा कोई भी प्रोडक्ट आपको नहीं मिल सकता है। तो है ना बड़े काम का चीज़। अब आपको अच्छे से अपने फाउंडेशन को अपने फेस पे ब्लेंड कर लेना है और आप हमेशा अपने ब्यूटी ब्लेंडर को हल्का सा गीला करके उसको अच्छे से निचोड़ लीजिए। उसके बाद ही अपने फाउंडेशन को टैप टैप करके इसको ब्लेंड कीजिए। और फाउंडेशन के बाद हम लूज़ पाउडर यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि सर्दियों के मेकअप में हमें लूज़ पाउडर यूज़ नहीं करना चाहिए, वरना हमारा जो स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई लगेगा देखने में। और अब हम अपना आईब्रो फिलअप कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं आईब्रो पाउडर से अपना दोनों आईब्रो को अच्छे से फील कर लूँगी और नेक्स्ट अब हम आई मेकअप करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक न्यूड सेट लेकर के अपने आईज़ के क्रीज पे और लीड पे अच्छे से एक ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर लूँगी। और अब मैं एक सिमर सेट लेकर के अपने आई के लीड पे और इनर कॉर्नर से लेकर के लीड तक मैं अच्छे से इसको अप्लाई कर लूँगी और एक डिसेंट I look create कर लूँगी। और अब मैं अप्लाई करूँगी लाइनर। तो यहाँ पर मैं विंग्ड लाइनर क्रिएट कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कोई सा भी शेप का लाइनर क्रिएट कर सकते हो।
और अब मैं लगा रही हूँ काजल। तो यहाँ पर मैं दोनों आँखों में अच्छे से काजल को अप्लाई कर लूँगी और फिर मैं लगाऊँगी मस्कारा। तो मस्कारा मैं अपर लैसेस और लोअर लैसेस दोनों पे अप्लाई करूँगी ताकि हमारा जो लैसेस है वो अच्छी तरह से डिफाइन हो जाए। तो यहाँ पर मैंने अपर लैसेस में मस्कारा लगा लिया है और अब मैं लोअर लैसेस में मस्कारा को अच्छे से लगा लूँगी। और अब मैं लगाऊँगी ब्लश। तो आप विंटर के मेकअप में आ, कोई प्रोडक्ट नहीं लगाओ भी तो चलेगा, लेकिन आप ब्लश ज़रूर लगाएं क्योंकि विंटर के मेकअप में ब्लश लगाने से फेस बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है देखने में। और अब मैं हाइलाइटर को अपने फेस में लगा ली हूँ। तो दोनों चीक पे और नोज़ ब्रिज पे मैं अच्छे से हाइलाइटर अप्लाई कर ली। और जब हम सर्दियों में लिपस्टिक लगाते हैं तो हमारा होंठ फट जाता है, इसके लिए आप ये हैक ज़रूर ट्राई करें। vaseline लेके पहले अपने लिप्स पे अच्छे से अप्लाई कर लें और उसको एक दो मिनट छोड़ दें। फिर इस तरह का कॉटन पैड लेकर के उसको हल्का हल्का करके पोंछ लें ताकि जो एक्स्ट्रा vaseline है वो निकल जाए और हमारा होंठ उसके बाद बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाता है। और फिर जब आप लिपस्टिक अप्लाई करोगे तो आपका जो लिप्स है वो कभी भी नहीं फटेगा, ये मेरी गारंटी है। आपका लिप्स बहुत ही ज़्यादा सुपर स्मूथ लगेगा देखने में और आपका मेकअप बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। सो गाइज़, ये देखिए मेरा जो मेकअप है वो कितना ज़्यादा ग्लोइंग लग रहा है और कितना ज़्यादा स्मूथ लग रहा है देखने में। सो फ्रेंड्स, अगर आपको भी सर्दियों में इस तरह का glowingmakeup चाहिए तो मैंने वीडियो में जो भी टिप्स और ट्रिक्स आपको बताए हैं उसको आप फॉलो कीजिए। उसके बाद आप मेकअप करके देखिए, आपका मेकअप कभी भी नहीं फटेगा, ना ही आपका स्किन कभी भी ड्राई लगेगा देखने में और ना ही जो सफ़ेद दाग आ जाते हैं मेकअप के बाद चेहरे पे वो आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।